Scripts and Functions with Scilab के Spoken Tutorial में आपका स्वागत है। Scilab में फाइल प्रारूपों के एक संक्षिप्त परीचे के साथ आरंब करते हैं। जब कई कमांड्स निश्पादित की जानी होती हैं तो इन स्टेट्मेंट्स को Scilab Editor के साथ एक फाइल में लिखना अधिक सुविदाजनक हो सकता है। इन्हें स्क्रिप्ट फाइले कहां जाता है। स्क्रिप्ट फाइल में लिखे कमांड्स को निश्पादित करने के लिए स्क्रिप्ट फाइल के नाम के बाद एक्जेक्ट फंक्षन का प्रयोग किया जा सकता है। सामान्य तह इन फाइलों का एक्स्टेंशन इनकी सामगरी के आधार पर .sce या .sci होता है। .sci extension वाली फाइलों में साइलाइब फंक्षन या यूजर डिफाइन फंक्षन शामिल होते हैं। इन फाइलों को निश्पादित करना साइलाइब एन्वायर्मेंट में फंक्षनों को लोड करता है, किन्तु उन्हें निश्पादित नहीं करता है। जबकि .sce extension वाली फाइलों में sclap function तता user defined functions शामिल होते हैं क्रिपिया याद रखें कि .sce और .sci के रूप में extension के नाम करण की परमपरा नियम नहीं है अपितू sclap समुदाई द्वारा पालन की जाने वाली एक परमपरा है कम्प्यूटर पर sclap console window कोलते हैं कमांड प्रॉम्ट पर कमांड pwd टाइप करने के द्वारा current working directory की जाच करें sclap console window के टास्क बार पर जाएं तता sclap editor को खोलने के लिए editor विकल पर क्लिक करें मैंने पहले ही एक फाइल में कमांड टाइप कर लिया है तथा इसे hello world.sce के नाम से सेव कर लिया है इसलिए मैं open a file shortcut icon का प्रेयोग करके उस file को खोलूंगा hello world.sce file को select करें तथा open पर क्लिक करें आप नई file में commands टाइप कर सकते हैं तथा इस file को file menu के माध्यम से hello world.sce के रूप में current working directory में save कर सकते हैं scilab editor के menu बार पर execute बटन पर जाएं तथा load into scilab विकर्प को select करें यह file को scilab console में load करेगा console में file load करने के बाद script output प्रदर्शित करती है जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें commands तथा संबंदित commands के लिए prompt output दोनों सामिल होते हैं अब a की value को बदल कर one करें editor में file menu पर जाएं तता save पर click करें हम exec command का प्रयोग करके script को सीधे scilab interpreter से भी निश्पादित कर सकते हैं तता script file के लिए mark प्रदान कर सकते हैं जैसे exec brackets में i double quotes में hello world.se जो file का नाम है और enter दबाएं script file एक्जेक function के प्रयोग के साथ समान output प्रदान करती हैं अब functions के बारे में बात करते हैं functions की परिभाशा keyword function से शुरू होती है तता keyword end function पर समाप्त होती है मैंने पहले इस iLab editor का प्रयोग करके function.si में एक function file save कर ली है मैं वह file खोलूंगा जैसा कि आपने देखा कि function यहाँ परिभाशित किया गया है इसमें degrees output parameter है और radian input parameter है radians to degrees नामक functions के लिए मैं execute menu विकर्प का प्रयोग करके इस function को silab में लोड करूंगा function अब silab console में लोड हो गया है इसे exec command का प्रयोग करके भी लोड किया जा सकता है एक बार function के लोड हो जाने पर उस function में विशेश argument पास करके इसे किसी भी अन्य silab function की तरह कहा जा सकता है percent चिन्न का एक mental note बनाए तता इसके प्रयोग का काराणियाद करें अब हम percent pi by 2 के radians to degrees और percent pi by 4 के radians to degrees के लिए मान निकालते हैं percent pi by 2 एवम radians to degrees percent pi by 4 अब हम एक से अधिक input और output argument वाला एक function देखेंगे यह function input argument के रूप में polar coordinates लेता है तथा output argument के रूप में rectangular coordinates देता है मैं वह file खोलूँगा जिसे मैंने पहले ही type कर लिया है यहां आप देख सकते हैं कि function polar to rect के लिए x और y output parameter हैं तथा r और theta input parameter हैं मैं exact विकल्प का प्रयोग करके इस function को silab में load करूँगा एक बार function लोड हो जाने पर हमें function को call करने की आवशक्ता होती है इस function को दो input argument एवं दो output argument की आवशक्ता होती है इसलिए r is equal to 2, theta is equal to 45 और अब हम इसे कहेंगे x1, y1 output parameters equal to function name polar to rect bracket में r, theta और enter दबाएं आप x1 और y1 की value देखेंगे silab की आकरशक विशेशताओं में से एक यह है कि आप एक single .sci file में कई functions को परिभाशित कर सकते हैं इसे करते हुए कृपिया याद रखें कि default रूप से एक function में परिभाशित किये गए सभी variable local होते हैं और एक विशेश function में प्रयूक्त इन variables का scope function परिभाशा के end function keyword के साथ समाप्त होता है इस विशेशता का लाभिय है कि हम विभिन्न functions में एक ही variable नामों का प्रयोग कर सकते हैं ये variables तब तक मिश्रित नहीं होंगे जब तक हम global विकल्प का प्रयोग नहीं करतें ग्लोबल वेरियेबल्स के बारे में और अधिक जानने के लिए help global type करें कृपिया ध्यान दे कि यदि एक function के अंदर किसी भी variable को देखा या निरिक्षन किया जा रहा है तो disp की अवशकता होती है एक function फाइल के अंदर आप श्वयम के लिए एक statement के अंत में semicolon लगाने के प्रभाव की जाच कर सकते हैं इसे disp statement के लिए भी चेक करें Inline functions, function code के segment होते हैं जिन में local variables के साथ साथ सूपरिभाशित input एवं output होता है एक function को परिभाशित करने का सबसे आसान तरीका def command का उप्योग करना है Scilab inline functions बनाने की अनुमती देता है तथा विशेश रूप से तब उप्योगी होता है जब function की body छोटी होती है इसे def function की मदद से किया जा सकता है यह दो string parameter लेता है पहली string function के interface को परिभाशित करती है तथा दूसरी string function के statements को परिभाशित करती है def command scilab में function को परिभाशित करता है और इसे load भी करता है सपश्टता या execute menu विकर्प द्वारा def command का प्रयोग करके परिभाशित किये गए function को load करने की कोई आवशक्ता नहीं है इस अवधारना की व्याख्या करने के लिए हम एक उदारन देखते हैं मैं inline.sci नामक एक फाइल खोलूँगा जहां मैंने inline function लिखा है मैं editor window को resize करूँगा जैसा कि पूर्वा में उलेक किया गया है कि पहली string function declaration को परिभाशित करती है तथा दूसरी string function के statements को परिभाशित करती है हम इस function को scilab editor में load करेंगे तथा 90 के degrees to radians और 45 के degrees to radians मान निकालने में इसका प्रयोग करेंगे एक function न केवल अपने आंतरिक अन्य फंक्शनों को बलकि स्वयम को भी call कर सकता है यह function की recursive calling है उदारन के लिए एक integer के factorial की गणना करने के लिए एक function लिखते समय इसकी आवशक्ता होती है आईए scilab में file प्रारूपों पर चर्चा को आगे बढ़ाते हैं जैसा कि पूर्वा में उल्लेक किया गया है कि scilab में दो प्रकार के file प्रारूपों sc-file प्रारूप तता sc-i file प्रारूप का प्रयोग किया जाता है .sc-file extension वाली file ए script file हैं जिनमें वे scilab कमांड शामिल होती हैं जिने आप एक interactive प्रकार के scilab session के दोरान प्रविष्ठ करते हैं उनमें function को लिखने में प्रयोग की गई comments लाइने भी शामिल हो सकती हैं तता वे script को execute करने के लिए exec command का प्रयोग भी कर सकते हैं .sc-i file extension वाली file ए function file होती हैं जो function statement के साथ शुरू होती हैं एक acaly.sc-i file में कई function परिभाशाएं हो सकती हैं जिनमें बहुत से scilab statement शामिल होते हैं जो function argument पर या output variable पर संक्री आये करते हैं जिसके बाद उनका मुल्यांकन किया जाता है यह हमें scilab में scripts and functions के spoken tutorial की समापती पर लाता है scilab में कई अन्य function हैं जिने अन्य spoken tutorial में शामिल किया जाएगा scilab links देखते रहें यह spoken tutorial free and open source software in science and engineering education द्वारा बनाया गया है FOSI project पर अधिक जानकारी fosi.in या scilab.in से प्राप्त की जा सकती है यह project पारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से राष्ट्रियस आक्षरता मिशन द्वारा समर्थित है इस मिशन पर अधिक जानकारी spoken-tutorial.org.nmeict-intro पर उपलब्द है मैं यह सुरा बाप से विदा लेता हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद अलविदा